BPCL, coal India और NTPC तीनों में आज गिरावट देखने को मिली है। इसके पीछे कारण है कि ओवरऑल मार्केट में भी गिरावट जारी है और बहुत सारे इन्वेस्टर अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें आने वाले दिनों में मार्केट में गिरावट देखने को मिल सकती है और इन स्टॉक में भी थोड़ी बहुत गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। ऐसे में अगर आप लोगों के पास ये स्टॉक है और आप लोगों को इस स्टॉक की चिंता है तो इस स्टॉक को तो पहले आप लोगों को बेचना नहीं है, क्योंकि अगले महीने यानी कि मार्च में इलेक्शन आने वाले हैं, जिसकी वजह से Stock Market में उथल पुथल जारी रहेगी और Stock Market के अंदर ऐसी छोटी मोटी गिरावट देखने को हमें मिल सकती है। ऐसे में अगर आपके पोर्टफोलियो में थोड़ा बहुत लॉस देखने को मिलता है तो आपको भावनाओं में बेकर कोई भी डिसीजन नहीं लेना है। ये तीनों ही कंपनियां बहुत ही अच्छा काम करती है और अपने सेक्टर के अंदर लीडिंग है और ये तीनों ही कंपनियां भर भर के इन्वेस्टर्स को डिविडेंड देती है और इसी कारण इस स्टॉक को सभी लोग बाय करके रखेंगे। तो इसमें गिरावट आपको अगर देखने को मिलती भी है तो थोड़े दिन के लिए, जैसे इसमें गिरावट आएगी इस गिरावट का फ़ायदा उठाकर बड़े इन्वेस्टर इसको बाय कर लेंगे ताकि उन्हें डिविडेंड मिले। ऊपर से सरकार का भी इस सेक्टर के ऊपर फोकस है और ये तीनों कंपनियां सरकार की नज़र में है, जिससे आने वाले दिनों में इन तीनों कंपनियों को काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। अगर आने वाले टाइम में बीजेपी की सरकार फिर से बनती है तो इन तीनों कंपनियों में हमें फिर से अपसाइड की रैली देखने को मिल सकती है। आप में से बहुत सारे लोगों ने इस स्टॉक को बाय करके रखा होगा या फिर आपके पोर्टफोलियो के अंदर होगा, तो जिन लोगों को इस स्टॉक में टॉप लॉस लगाना है उनके लिए मैं इसमें स्टॉप लॉस बता देता हूँ। सबसे पहले coal india को देख लेते हैं। coal india को जिन लोगों ने बाय करके रखा है, अगर आप लोगों को स्टॉप लॉस लगाना है तो आप चार सौ रुपये के नीचे लगा सकते हैं, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं चार सौ रुपये के पास एक ट्रेंड लाइन जा रही है जो कि पीले रंग में है। साथ ही ये स्टॉक इस लेवल के नीचे जाते ही पचास का मूविंग एवरेज भी क्रॉस कर लेगा, यानी कि हमें डबल कंफर्मेशन मिल जाएगा। तो चार सौ के नीचे जिन लोगों को टॉप लॉस लगाना है वो लगा सकते हैं। यहाँ से एक चांस ये भी है कि आप चार सौ के पास बाय भी कर सकते हैं, क्योंकि ये स्टॉक चार सौ के पास बाउंस बैक देने का भी चांसेस है, क्योंकि वहाँ पर एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी है और पचास का मूविंग एवरेज भी है, जहाँ से ये स्टॉक बाउंस बैक ले सकता है और फिर से अप साइड की रैली दिखा सकता है। अगर इस स्टॉक ने चार सौ का लेवल तोड़ दिया तो इसमें एक डाउन ट्रेंड भी देखने को मिल सकता है थोड़े टाइम के लिए, और इसका अगला सपोर्ट होगा हंड्रेड ई एम ए यानी कि सौ का मूविंग एवरेज, जो कि करीबन आता है तीन सौ पचास के आसपास। अगला स्टॉक है BPCL। तो जिन लोगों के पास BPCL होल्ड में है उन लोगों को अगर टॉप लॉस लगाना है तो आप पाँच सौ अस्सी के नीचे टॉप लॉस लगा सकते हैं, क्योंकि पाँच सौ अस्सी के पास एक ट्रेंड लाइन जा रही है। साथ ही ये स्टॉक जैसे ही पाँच सौ अस्सी के नीचे जाएगा ये अपना पिछला स्विंग तोड़ देगा और जितने भी वहाँ पर टॉप लॉस हो गए ये सभी को काटते हुए और ज़्यादा नीचे जा सकता है। अगर इस स्टॉक ने पाँच सौ अस्सी का लेवल तोड़ दिया तो इसका अगला सपोर्ट होगा करीबन पाँच सौ के आसपास, क्योंकि पाँच सौ के आसपास पचास और हंड्रेड दोनों मूविंग एवरेज का सपोर्ट इस स्टॉक को मिल रहा है। साथ ही ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट इस स्टॉक को मिलेगा।
आप लोग यहाँ पर बाय भी कर सकते हैं, लेकिन बाय करने से पहले स्टॉक के अंदर नेगेटिव या पॉजिटिव क्या न्यूज़ आ रही है इसकी जानकारी पहले ले ले, साथ ही इसके फंडामेंटल भी चेक कर ले। अगला स्टॉक है NTPC. इस स्टॉक के अंदर भी काफ़ी अच्छी अप ट्रेंड रैली चालू है और जिन भी लोगों के पास ये स्टॉक होगा उनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल रहा होगा। और जिन भी लोगों के पास ये स्टॉक होगा उनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। इस स्टॉक के अंदर अगर टॉप लॉस की बात करें तो लगातार ये स्टॉक अपनी ट्रेंड लाइन के पास ही ट्रेड कर रहा है, जिसकी वजह से ये कभी भी अपनी ट्रेंड लाइन को क्रॉस कर सकता है। अगर इस स्टॉक के अंदर टॉप लॉस की बात करें तो आप तीन सौ रुपये के पास टॉप लॉस लगा सकते हैं, क्योंकि तीन सौ रुपये के पास हंड्रेड ई एम ए का सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा होगा। साथ ही एक ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट यहाँ पर मिलेगा और साथ ही दूसरे स्टॉक की तरह ये स्टॉक भी यहाँ से बाउंस बैक दे सकता है। साथ ही इस लेवल पर पिछली बार भी इस स्टॉक ने सपोर्ट लिया है, जिसकी वजह से इसके अप साइड जाने के चांसेस ज़्यादा है, यानी कि ये तीन सौ रुपये के पास से फिर से बाउंस बैक दे सकता है। लेकिन अगर इसने तीन सौ रुपये की लेवल को क्रॉस कर दिया तो इसका अगला सपोर्ट हंड्रेड ई एम ए की लाइन पर होगा। तो ये थे तीनों स्टॉक के एनालिसिस। ये जितना भी एनालिसिस मैंने आपको बताया ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिन्होंने इस स्टॉक को दो महीने, तीन महीने या छः महीने के लिए बाय करके रखा है। जिन लोगों ने इस स्टॉक को पाँच या दस साल के लिए बाय किया है उन लोगों को टॉप लॉस लगाने की ज़रूरत नहीं है। जिन भी लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए रखा है उन लोगों को अगर टॉप लॉस लगाना है तो तभी लगाए जब इसमें ख़राब न्यूज़ आए या फिर इसके फंडामेंटल में चेंजेस देखने को मिले, तब तक आप इसे होल्ड करके रख सकते हैं और डिविडेंड को एंजॉय कर सकते हैं।